Hello friends, welcome to free education by Pkmehta में आपका फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में, यानी कि Compound interest. जैसा कि मैंने एक प्रश्न लिया हुआ है कि चार हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकालें। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम आप लोगों को इस सवाल जो है दो तरह से बताएंगे, एक फॉर्मूला के माध्यम से और दूसरा ट्रिक के माध्यम से। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग फॉर्मूला के माध्यम से देखेंगे। तो सबसे पहले फॉर्मूला होता है मिश्रधन निकालने, ठीक है। चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए सबसे पहले आप लोगों को मिश्रधन निकालना पड़ेगा। इसलिए हम लोग मिश्रधन का फॉर्मूला होता है मूलधन गुने में ब्रैकेट होता है वन प्लस दर बट्टे एक सौ, फिर ब्रैकेट क्लोज। अब पावर कितना होता है आपका, समय होता है। क्लियर है, ये आपका मिश्रधन का फॉर्मूला होता है। ठीक है, चलिए यहाँ से हम लोग मिश्रधन निकालते हैं पहले। तो मूलधन कितना दिया आपका, मूलधन आपका प्रश्न में चार हज़ार रुपये दिया हुआ है। ठीक है, तो चार हज़ार गुना है तो गुने करेंगे, ब्रैकेट के अंदर आपका, ठीक है, क्या है आपका, वन है, वन प्लस दर, दर कितना दिया आपका, पाँच प्रतिशत, बटे में कितना होगा आपका, एक सौ। अब बारी आती है पावर में समय है, तो समय कितना दिया आपका, समय दिया आपका तीन वर्ष, तो पावर करेंगे कितना हम लोग, तीन। यहाँ तो मैं कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करेंगे, सिंपली इसको कट करेंगे, तो पाँच से पाँच एक कम पाँच और बीस पर में ये कट जाएगा, बीस पंचे सौ। क्लियर है। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। चार हजार गुने बीस को एक में गुना करेंगे, ठीक है, तो बीस से कम बीस और बीस से कम बीस, इसमें क्या करेंगे, इस प्लस को ऐड कर देंगे, तो बीस से कितना होता है आपका, इक्कीस, बटे में कितना हो जाएगा आपका, बीस, पावर कितना आपका, थ्री। अब इसका मतलब क्या होता है, पावर का मतलब थ्री, इसका मतलब होता है कि इक्कीस बटे बीस को आप तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे, देखेंगे कितना आपका, चार हजार गुने में इक्कीस बटे बीस को हम लोग तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे, इक्कीस बटे बीस गुने करेंगे आप इक्कीस बटे में बीस, फिर गुना करेंगे इक्कीस बटे में बीस, एक दो तीन जीरो से हम तीन जीरो को कट कर देंगे और सिंपली दो दूनी होता है चार, दो एक कम दो, फिर इस वाले दो से भी इस वाले दो को कट कर देंगे, तो हमारा आंसर क्या होगा, इक्कीस गुने में इक्कीस गुने में इक्कीस, इक्कीस गुने में इक्कीस होता है कितना, चार सौ इकतालीस। जब आप इसे इक्कीस गुने इक्कीस गुने इक्कीस करेंगे तो आपका आंसर जो निकल कर आएगा कितना आएगा, नाइन टू सिक्स वन, बट्टे में कितना होगा आपका, दो। जब आप इसको दो से भाग करेंगे तो आपका आंसर कितना होगा, दो चौके आठ, दो छक्के हो जाएगा बारह, और फिर दो अट्ठे कितना हो जाएगा आपका, दो तिया छः हो जाएगा, और फिर दो जीरो हो जाएगा, फिर दो पंचे दस, यानी कि जो आपका मिश्रधन निकल गया कितना आएगा, छियालीस सौ तीस रुपये। लेकिन प्रश्न में क्या पूछ रहा है आपसे, चक्रवृद्धि ब्याज पूछ रहा है, ठीक है। तो चक्रवृद्धि ब्याज का जो फॉर्मूला होता है आपका, चक्रवृद्धि ब्याज, इसका फॉर्मूला होता है आपका मिश्रधन माइनस होता है कितना आपका, मूलधन, ठीक है। ये आपका चक्रवृद्धि का फॉर्मूला होता है। तो मिश्रधन कितना निकल कर आया हमारा, चार हजार सॉरी हाँ छः सौ तीस दशमलव पाँच, मूलधन कितना था आपका, चार हजार था। जब आज इसमें माइनस करेंगे तो आपका जो चक्रवृद्धि ब्याज निकल कर आएगा छः सौ तीस रुपये और पचास पैसे, यही क्या होगा आपका आंसर होगा, ठीक है। तो ये सवाल था हम लोग का फॉर्मूला के माध्यम से, यानी कि सूत्र के। अब चले हम लोग ट्रिक के माध्यम से। तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालने का कुछ रेशियो होते हैं, जैसा कि आप लोग से अगर पूछेगा कि दो वर्ष का चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा तो दो रेशियो वन करेंगे। इसी प्रकार अगर आपसे पूछेगा तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा तो तीन रेशियो फिर तीन रेशियो वन, ये आपका कुछ रेशियो होता है, ठीक है। हालांकि मैं रेशियो के हिसाब से, ठीक है, मैं एक वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। तो आप लोग जाकर वहाँ पर दे सकते हैं। ये था रेशियो। प्रश्न में क्या पूछ रहा आपसे, तीन वर्ष का पूछ रहा था, तो हम लोग क्या करेंगे, तीन वर्ष का रेशियो लिख लेंगे सबसे पहले। तो तीन वर्ष का रेशियो कितना होता है, three is to three is to one. अब क्या करना है, सिंपली आपका मूलधन कितना दिया आपका, चार हज़ार, तो चार हज़ार लिखेंगे। और जैसा कि तीन वर्ष का बोल रहा है, ठीक है, तो तीन बार क्या करेंगे, इसका रेशियो निकालेंगे, यानी कि दर निक सॉरी सोल्व करेंगे कैसे, पाँच बट्टे में एक सौ, ठीक है। इसको तीन बार क्या करेंगे, सोल्व करेंगे, तो दो जीरो से दो जीरो कट करेंगे तो कितना आएगा, चालीस पंचे दो सौ रुपये। ये था हम लोग का फर्स्ट ईयर का, ये फर्स्ट ईयर का चक्रवृद्धि ब्याज हुआ। लेकिन पूछ क्या रहा सबका, तीन साल का, यानी कि सेकेंड ईयर का निकालते हैं। तो सेकेंड बार में क्या करेंगे, इसी दो सौ का फिर से पाँच परसेंट निकाल लेंगे, दो सौ का पाँच परसेंट, फिर सौ से कट करेंगे कितना होगा आपका, दस होगा, ठीक है। अब फिर तीसरे साल क्या होगा आप लोगों का, इस दस का फिर पाँच परसेंट करेंगे, जब इस दस का पाँच परसेंट करेंगे तो पॉइंट आपका फाइव आएगा। क्लियर है। चलिए अब करना कुछ नहीं है, ध्यान देना इस बात को। कितने साल का था, तीन साल का, तो तीन साल का पहले आप रेशियो निकालेंगे। क्या रेशियो था हम लोग का, three is to three is to one, यही था। चलिए तो पहले साल का हम लोग कितना था, दो सौ रुपये, इसके ऊपर क्या लिखेंगे हम लोग, दो सौ लिखेंगे।
दूसरे में क्या था दस, तीसरे में पॉइंट फाइव। ठीक है, अब करना कुछ नहीं है, सबको करना है गुना। दो सौ करेंगे तीन से गुना कितना होगा आपका छः सौ होगा। अब प्लस कर देने हैं आपको, फिर दस गुना तीन करेंगे कितना होगा आपका तीस होगा, फिर प्लस एक गुने पॉइंट फाइव तो पॉइंट फाइव। अब सिंपली आप तीनों को जोड़ देंगे तो आपका आंसर क्या होगा छः सौ तीस दशमलव पाँच, जो कि हमारा पहले भी आ चुका था। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग चक्रवृद्धि ब्याज निकाल सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।